Gardening ki pathshala के अभी तक 11 भाग प्रसारित हो चुके हैं और उन भागों में हम लोगों ने बेसिक बहुत सारी चीज़ें जानी, जैसे कि आपकी जगह कैसी है और उस जगह में आपके कैसे पौधे उपयुक्त रहेंगे। साथ ही साथ सही पौधों का चुनाव नर्सरी जाने के बाद कैसे करें जिससे कि हम लोग अपना बुद्धिमत्तापूर्वक बहुत सस्ते में बहुत अच्छे पौधे ला सकें। कैसी मिट्टी को बनाना है और उस मिट्टी को खाद कैसे खिलानी है, किन पौधों को कब कब खिलानी है, इंडोर पौधों को हरा भरा रखने के लिए कौन सी खाद खिलानी है, अपने फूलों वाले पौधों में ढेर सारे फूल लेने के लिए हम लोग कौन सी खाद डालेंगे, साथ ही साथ अगर कुछ सब्जियां बो रहे हैं तो सब्जियों में हमें कौन कौन सी खाद डालनी है, मिट्टी का एसिडिक लेवल क्या रखना है, सब कुछ हम लोगों ने एक एक करके जाना। आज बारी है खाद के ही चौथे भाग की, यानी कि आज हम लोग बात करेंगे इन कैक्टस और Succulents की। बहुत खूबसूरत से छोटे-छोटे पौधे जब हम लोग किसी के गार्डन में देखते हैं ना, तो लगता है बहुत मुश्किल काम है इन कैक्टस और Succulents को लगाना। हाँ, कुछ लोग कैक्टस को अवॉइड करते हैं, जो लोग अवॉइड करते हैं नहीं लगाना चाहते तो मत लगाएं, पर जो लोग लगाना चाहते हैं तो इनके बारे में छोटी-छोटी चीज़ें जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि कोई बड़ा मुश्किल काम नहीं है। अगर आपने एक बार छोटी-छोटी सी बेसिक चीज़ें जान ली तो आपके लिए बेहद आसान हो जाएगा इन खूबसूरत से पौधों को पालना। कैक्टस में भी बहुत खूबसूरत से छोटे-छोटे फूल खिलते हैं और आज हम लोग जानेंगे इस बारहवें भाग में। नमस्कार, Gardening ki pathshala के बारहवें भाग में आप सभी लोगों का एक बार फिर से ढेर सारा स्वागत। यहाँ पर कुछ मैं अपने दिखा रही हूँ कैक्टस और Succulents. वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक ज़रूरी बात जो आपको बताना चाहती हूँ। आप में से ही किसी से मैंने बहुत सारा सीखा था अपने इन कैक्टस और Succulents के बारे में, क्योंकि एक साल पहले तक मुझे भी ए बी सी डी नहीं आती थी इन कैक्टस और Succulents की। तो सबसे पहले जिससे मैंने सीखा उनको ढेर सारा शुक्रिया, और आज मैं इस लायक हो गई हूँ कि आपको भी सिखाना चाहती हूँ। तो सबसे पहले तो शुरुआत करूँगी मैं उन पौधों से जो आप सबके पास हैं। स्नेक प्लांट हम में से बहुत सारे लोगों के पास जो एक तरह का आपका सक्लेंट ही है। बहुत सारे लोग हो सकता है ना जानते हो कि आपका ये स्नेक प्लांट यानी कि सेंसेवेरिया भी आपका सक्लेंट है, और बहुत सारे लोग इसकी केयरिंग बड़े अच्छे से कर लेते हैं। पर जब अपने कुछ उन succulents की बात आती है तो हम लोग ये सोच के घबरा जाते हैं कि succulents कैसे लगाएं, मर जाएंगे। हाँ, यहाँ पर एक ज़रूरी बात, कई बार टेम्परेचर जब बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है तो उस समय तो परेशान होना स्वाभाविक है, पर नॉर्मल टेम्परेचर में आपको परेशान होने की कतई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर अभी जो जो पौधे मैं दिखा रही हूँ ये सारे succulents की वैरायटी में आते हैं और घास की तरह बढ़ते हैं। अनजाने में ही आप इनको बहुत अच्छे से पाल पोस लेते हैं, तो घबराइए मत, बस ध्यान से देखिए कि आपके गार्डन में कौन-कौन से succulents हैं। टर्टल वाइन जो घास की तरह बढ़ेगा मगर सक्लेंट है, बहुत ज़्यादा कोई केयरिंग की ज़रूरत ही नहीं है। घास की तरह आपने एक बार लगा दिया ना तो बस बेफिक्र हो जाइए, एक पत्ती से ना जाने कितनी आपकी ये बेल फैलती चली जाएगी। तो ये बहुत आसानी से लगने वाला आपका खूबसूरत सा सक्लेंट। साथ ही साथ यहाँ पर अपना ये जो वेंडरिंग जो देख रहे हैं ये भी अपना सक्लेंट कैटेगरी में ही आता है, जिनको तो हम लोग बड़ी सावधानी से और बहुत आसानी से लगा लेते हैं, पर जब सक्लेंट नाम सुनते हैं तो हम लोग थोड़ा सा डर जाते हैं। अपना ये बेबी सनरोज बहुत सारे लोगों ने लगाया भी होगा, छोटी से छोटी कटिंग से भी लग जाता है और बहुत आसानी से बहुत तेज़ी से फैलने वाला, बहुत खूबसूरत से इसमें छोटे-छोटे से फूल भी आते हैं। तो अगर इन पौधों की आप आसानी से केयर कर पा रहे हैं तो आप बेफिक्र होके कोई भी सक्लेंट आप लगा सकते हैं। देखिए छोटे-छोटे से फूल, अभी सुबह वीडियो शूट किया था तो अभी खिले नहीं है, धूप पड़ेगी तो खिलेंगे। इधर एक ये देखिए पर्पल हार्ट, बहुत सारे लोगों ने लगाया होगा और आपको पता भी है कि कितनी आसानी से लगता है। ये भी अपना एक तरह का सक्लेंट ही है, है ना। तो इनमें से कोई ना कोई सक्लेंट आपके पास ज़रूर होगा। और, और दिखाऊं कोई सक्लेंट, ये अपना वही वेंडरिंग ज्यू घास की तरह बढ़ने वाला अपना, बेफिक्र होके अगर आपने इस सक्लेंट को पाल पोस लिया है तो बस हिम्मत बढ़ाइए और, और भी लगा डालिए कुछ सस्ते से succulents. अपना ये मदर ऑफ थाउजेंड्स, एक पत्ती से हज़ारों पौधे प्रोड्यूस करने वाला अपना हज़ारों की जननी खूबसूरत सा मदर ऑफ थाउजेंड्स, ये भी अपना सक्लेंट ही है। और साथ ही साथ एक और ये अपना टर्टल वाइन, ये टर्टल वाइन ये दूसरी वैरायटी है देसी वाली, और जो पीछे आपने हैंगिंग देखी थी वो भी अपना टर्टल वाइन ही है। और यहाँ पर देखिए अपना खूबसूरत सा पॉनीटेल पाम, नोलिना पाम, ये भी हमारी सक्लेंट की कैटेगरी में ही आता है। <laughs> तो निश्चित रूप से आपके गार्डन में बहुत सारे ऐसे पौधे होंगे जिनको आप भी बस खूबसूरती के साथ पाल पोस रहे होंगे बिना ये जाने कि वो सक्लेंट है। ये भी सक्लेंट की कैटेगरी में आता है।
और ये सामने अपना पर्पल हार्ट, ये भी सक्लेंट। तो चलिए आज कुछ ऐसे succulents दिखाती हूँ जिनका नाम सुन के आप डर जाते हैं कि ये शायद मेरे गार्डन में नहीं रुकेगा। कुछ मैंने लास्ट ईयर भी लगाए थे, पर इस साल दिल्ली में बहुत भयंकर गर्मी पड़ी थी, तो उस गर्मी के चलते कुछ succulents तो मेरे बच गए, पर कुछ को मैं नहीं बचा पाई। ये गर्मी का प्रभाव था, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब गर्म हो जाता है मौसम तो हम चाह के भी बहुत सारे पौधों को नहीं बचा पाते, तो बस वो रीज़न था। इस बार फिर से कोशिश कर रही हूँ। अब इन succulents और Cactus के लिए मिट्टी कैसी बनानी है, पानी कितना देना है, कब कब देना है, धूप कितनी खिलानी है, सब कुछ मैं पहले ही शेयर कर चुकी हूँ। तो सारे के सारे वीडियोज आपको चैनल पर मिल जाएंगे। तो अगर इनकी पाल पोस के बारे में अगर डिटेल्ड वीडियो देखना है तो आपको चैनल पे वो वीडियो देखना पड़ेगा। यहाँ पर आज मैं बात करूँगी इन पौधों के खाद के बारे में। तो अगर आपके पास कुछ succulents हैं तो इनमें बहुत ज़्यादा अगर आपने खाद दी तो निश्चित तौर पे आप अपने succulents को मार देंगे। पानी, ज़्यादा पानी और ज़्यादा खाद दोनों ही हमारे succulents के लिए दुश्मन। इन पौधों में अभी आ, जब मैंने इनको लगाया था तो उसी समय मिट्टी में मैंने थोड़ा सा खाद मिलाया था, बाकी उसके बाद से अभी तक मैंने इन पौधों में कोई खाद नहीं दी है। आपके सारे succulents होंगे तो साल में अगर दो बार से ज़्यादा आपने खाद दिया तो निश्चित तौर पे आपके succulents मर जाएंगे। और ख़ास तौर पे गर्मी के मौसम में आप इनमें एक भी खाद नहीं देंगे, क्योंकि ठंडी जगह के पौधे वैसे ही आपके यहाँ की गर्मी झेल रहे हैं और आपने अगर गरम-गरम खाद दे दी तो पौधे पक्का मर जाएंगे। अगर जब भी आपको इनको खाद देनी है तो अभी इनका बढ़त लेने का टाइम है, अभी इसमें बहुत अच्छी इन succulents में ग्रोथ हो रही है, तो अभी इस मौसम में आप खाद दे सकते हैं। खाद आप वर्मी कंपोस्ट भी दे सकते हैं, अपना किचन वेस्ट कंपोस्ट भी दे सकते हैं, क्योंकि इन आपके succulents के पौधों को हल्की सी स्लाइटली एसिडिक मिट्टी पसंद। अब यहाँ पर अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट है तो आप वर्मी कंपोस्ट ही देंगे, ज़्यादा अच्छा रहेगा। बस दो मुट्ठी आप घोल लीजिए एक लीटर पानी में और थोड़ा-थोड़ा करके सारे पौधों में दे सकते हैं। इन केस अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो आप गोबर की खाद या किचन वेस्ट कंपोस्ट भी दे सकते हैं, क्योंकि हल्की सी एसिडिक मिट्टी में ये आपके succulents नहीं मरेंगे। पर वो खाद आपकी प्रॉपर तरीके से पकी होनी चाहिए। अधकचरी खाद आप अपने इन Cactus और succulents में कभी भी नहीं देंगे।
अगर इन बातों का ध्यान रखा कि आपने बार बार इनको खाद नहीं खिलाई, बहुत ज़्यादा पानी नहीं पिलाया, तो आप भी अपने इस शौक़ को जी सकते हैं। बहुत हंसी खुशी के साथ आपके Succulents आपके पास रहेंगे। हाँ, कुछ रेयर वैरायटीज होती हैं तो ज़रूरत क्या है, जब आप थोड़ा सा एक्सपीरियंस ले लें तब उन वैरायटीज़ को ख़रीदें। जैसे पौधों में बहुत सारे डेलिकेट पौधे होते हैं, बहुत सारे हार्डी पौधे होते हैं, उसी तरह से इनमें भी अलग-अलग वैरायटी होती है। तो अगर स्टार्टिंग लेवल पर है तो कुछ हार्डी पौधे खरीदिए और इन Cactus Succulents के बारे में और भी ढेर सारी जानकारी पाने के लिए एक Lush Gardener नाम से चैनल है, मिस्टर फ्रैंक जिसको चलाते, तो उनके वीडियोज मैं देखती रहती हूँ। साथ ही साथ आपको बताया भी कि आप में से किसी को गुरु बनाया था, बहुत सारा मैंने सीखा था, इसलिए आज आपको सिखाने की भी हिम्मत कर पा रही हूँ। तो अगर आपको और भी डिटेल्ड जानकारी चाहिए तो आप ये चैनल विजिट कर सकते हैं और इस चैनल का लिंक मैं शेयर कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो देखिएगा, आपके लिए काफ़ी मददगार रहेगा ये चैनल। हाँ, वीडियोज आपको मिलेंगे इंग्लिश में, तो अगर कुछ लैंग्वेज की समस्या आती तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपकी मदद हो पाए और आप भी अपना ये शौक़ पूरा कर सकें जो कि अभी तक नहीं कर रहे थे डर की वजह से, तो आप अपने शौक़ को जी सकते हैं। धीरे धीरे आप खुद भी मास्टर हो जाएंगे, तो थोड़े की बजाय आप बहुत सारे Succulents और Cactus के मालिक हो जाएंगे। उम्मीद करती हूँ कि छोटा सा वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक होगा उसको विजिट करिएगा। बस वीडियो होता है ख़त्म, अब बचता है आपका काम। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल की घंटी बजा दीजिए और इंतज़ार करिए Gardening ki pathshala के भाग 13 का, जहां पर आपको बहुत ज़रूरी पॉइंट मिलेगा खाद से संबंधित। आपके किसी अपने को ज़रूरत है तो वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं और मिलती हूँ Gardening ki pathshala के भाग 13 में। धन्यवाद।